जो नाजरीन एक चोटे से वक्षे के बाद हम आपी खिदमें दुआरा हाजर हैं अपने टॉपिक के बारे में आपको दुआरा बताते चलिए हमारा आज का टॉपिक है इसलामी मौशरे में तलाक का बढ़ता हुआ रोज्जान इसकी वजीव हाथ और को हम जो है फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे हैं इन मामूलात पर इन इश्यूस पर बात करने का मक्सद ये होता है ताके हम कहीं जो हमारे जहनों में एक चोटी सी मुक्सिफ ऐसी बाते होती हैं जिनको हम जिनके ओपर हम एक्शन ले लेते हैं उ जो इखतलाफात भी होते हैं नजरियात के भी सोचों के भी और लाइफस्टाइल के भी लेकिन चुके मिया बीवी का रिष्टा जो है वो गिवन टेक का है अगर आप एक साइट देती है तो अगर देती रहे और दूसरा उसके जवाब में कुछ नहीं दे रहा याई अपन किसे मत सुनिया आप हमसे बात कीजिए इसलाम अलीकुम जान अगर का आपका मुद्ध बहुत अच्छा मुद्ध है, I like that, कि अगर शादी करने से पहले जोड़े हैं, अगर वो इस दीज़ को देखें, कि हमारी एहलिया जो है, वो दीनदार है, तरब इतना देखें, अगर उसके अंदर दीनदारी है, तो वो इन्शालला वो शादी काम्याब ह ही है, कि वो खातून जाए वो बेदीन है, उसको ताहरत कहीं नहीं पता है, तो जाहरा फिर तलाके को होंगी, तो लड़ाई होगी, और दूसरी वज़ा माशी मसाहिल हैं हमारे माश्रे में बहुत ज्यादा, और दीन से दूरी है, और इंडियन ड्रामे हैं, पाकस्तानी ड अगर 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 बंदा शादी करने से पहले में हो नुजमानों को को ये स्पेशलिज नकी साब के बेटे घयूर बास को बलता हूं कि अगर तुमारी बीवी अगर तुमारी शरीक हाया दीनदार होगी, तो कभी इंशालला तलाक में होगी, तो बहुत शुक्रिया, और कि जिसके नाम लेकर हमारी पॉलिसी नहीं है, इसका खास खाल लगखा जाए कि किसी के बीटे के लिए जो है बहुत कहें, हमारे कालर्स हमारे ले बहुत महतरा में हैं सब, हाँ, तो बात हो रही है सारी, कि जो आपने बात की वह बहुत अगर को शामल करें एंगे, असलाम आल आपको भी आपको भी तक रही है जिए आपको बीस्ट अश्वाइए लुगा बात बात अपना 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 उपन जे बिलकुल बिलकुल इसमें कोई शक नहीं है वहाजा जितने सालो बाद मर्दी जाएं चाहे लेकिन वही फीलिंग जो होती ही जो दोबारा आ जाती है मेरा मतर्व वतन इमान होता है जिसका वतन नहीं उसका कुछ भी जो बहुत अच्छा हुआ चिकल लगाई आज आपको इसलामी मार्शरे में तलाब के रुजान उसी भाई इसमें एक नहीं कई वजू हाता है जिसकी वज़ा से ये रुजान बाद रहा है सबसे एक दो इबाद करूंगा बरना काफी पॉइंट मिलते हैं ऐसे जिसी वज़ाती होता है बाराल मैं दो एक दो बाती करूंगा ज्यादा बादम भी नहीं करूंगा कि इस मादा परस्ती के दोर में आई से कुछ अर्सा पहले जब लोग मादा परस्ती के दोर में नहीं थे दौलत की दोर में नहीं बाद रहे थे तो उस वक्त लोग खानदान को खानदान के साथ मलाते थे और एक इज़त वाला खानदान, दूसरे इज़त वाले खानदान को मिलता था और फिर फकर मसूस करता था कि हम फुलाँ खानदान में गये और वहां खानदान के हमारे गार में आई और फकर से बताते थे कि फुलाँ गी बेटी, फुलाँ खानदान की बेटी मेरे गर में आया बहु आयवे जो भी है लेकिन आज मादाफरस्ती के दोर में खानदान तो चलेगा एक तरफ उनको तो समेट कर रख दिया और दौलत ने इतना असर डाल दिया लोगों में माशरे में के लोग खानदान तो खानदान रिष्टे बूल गए खून बूल गए अपनी हर चीज़ को बूल गए अब रिष्टेदार भी वो ही होगा जिसके पाल दौलत होगी पजेरो होगी पराटो होगी वो ही रिष्टेदार भी है और जो गरीब होगा तक अबाई भी होगा उसके साथ सलाम लेना भी पसानी किया जायागा एक तो वज़ा ये है कि तफरका आ गया इसमें कि मादा परस्लोग हो गए दूसरी वज़ा ये है कि जब हम ये चीज़ देखते हैं जिन लोगों ने मेनत से कमाया हो वो अपनी मेनत के साथ अपने ग़ार से किसी बचछी में करते हैं उसकी शादी उनके उनका खोण होता है मिला होगा जिन रातो रात लूट के साथ कुछ किया हो उनने इस इसकी कदर नहीं होती वो हर चीज़ बगएर आशोचि की दे देते हैं जब ये इस किसम की बातें जहेद बगएरा बड़ा बारपूर सब कुछ देते हैं तो वो जो माश्रे का निचला तबका उस पर असर करता है और जब असर करता है तो निचला तबका भी अपनी सोचों को बढ़ाने की कोशिश करता है वसायल ना होने के बावजूद फिर भी वो कुशिश करके अपने बर करता है कुछ कर लेता है जिसकी वज़ाते ये और मसीबत आगे पड़ जाती है तीसरी बात ये है कि जो आने वाला होती है या जाने वाला होता है उसमें भी सोच का फरक है क्योंके ये गलोबल विलेज़ है यह या यॉर्प में कुछ और है वहाँ पर और है लेकिन गलोबल विलेज़ है हर चीज मीडिया में आपको मिलती है यहाँ जल्दी खत्म करता हूँगा अगर इजादत दें तो एक मिसाल देता हूँ कि मेरे एक दोस्त था तो वो उसके चार भाई कैनेडा में रहते थे तो मैंने कहा तू कैनेडा क्यों नहीं जाता हूँ उसके वालत ने भी कहा मैं नहीं जाता हूँ मैं अपने मुलक में रहूंगा बाराल हमने उसे समझाव जा के बेज़ दिया जब हां गया तो में मैहिने के बाद वो वापस आगया मैं ऊँच्छा क्या हुए है जाजी छोड़े मुझे ना चेड़े मैंने को बाद बाद क्या है वो क्या है गयता है कि यहाँ आते हैं हमारे भाई हैं और कर्द टार रहे होते हैं और उनके हालत ही होती है कि उनके घार की मोर्गेज भी अदा ओमोलती है लिए ही हो आकर यागा आब रिया को यहादी अए जग्रू उसक्राइभ vulner ने सोचते हैं और जब ले आते हैं तो पिर उनके रही जाई हुआ Packarm के विएम्सार हो जाती है उको इसको कानून का पता चलता हो अaskार बादी है तो पर इस पता चलता है कि यह आप मामला आतलार्पी होगा यह मेरे वाई कितनी वजुवा आता हैं जिसकी वज़ा से यह रुजान पड़ रहा है इसको रोकने के लिए सिर्फ एक ही तरीका है एक ही तरीका है कि जो मुहमद और आल मुहमद ने जो फरमाया था हमें और जो दिखाया था हमने और जिस दीखे जो जिन्दकी गुजारना हमें बताया था अगर हम उस दीखे तरफ वापस चले आएं तो हमें हर चीज मिल जाती है हमें गार भी मिल जाता है, स्कून भी मिल जाता है और इस रुजान से हट भी जाते हैं लेकिन मुसीबर यहागरे जामादा प्रस्ती के दोर में हर अमीर को अमीरता होना है और जारीब को गरीबता होना ये तफरका जब कर रहेगा, ये रुजान बढ़ता रहेगा बहुत अच्छी बार माश्यादा जाते कि हम आगे पढ़ते रहेंगे ये बहुत अब आखेदार नहीं है करेंगे अबनुधों जिया कई फाले वापस आई हैं खैर्खरिये से आगे बहुत ही खैर तो आज आपका पहले दुआ करने जाहिए सब के लिए कि ऐ आल्ला ये जो टॉपिक है इस तक से नौब हो दिना पोचे कि जिनकी शादी हो चुकी है जिनकी होने वाली है रब तला उनके घर को अबाद रखे तो सबसे पहले तो हम मसला ये जो ना ये तलाक का है ये मसला ये नहीं है कि तलाके क्यूं हम अगर नभी ये पास लिए के दौर में जाते हैं तो तलाके उस वक्त भी होती थी लेकि इसमें सिर्फ वज़ यह है कि उस वक्त कम होती थी अब ज्यादा होती है इसकी वज़े क्या है सिंपल सी बात है जब अगर आप एक आलू का प्राठा जो है जब बनाते है न उसको बड़ी हल्की आँच बनाना पड़ता है जैसे ही उसकी आँच को ज्यादा कर देंगे आलू ऑला प्राठा जना वो जल जाएगा राख हो जाएगा यानि कि जो इन्सानी जिन्दगी का अली भाई जो निजाम है इसको इतना फास्ट कर दिया गया इस मौशरे ने माशरे से मरादे इस सिस्टम ने जिस सिस्टम में हम रह रहे हैं लाइफ स्टाल इतना फास्ट कर दिया है कैपिलिजम के अंदर कि इन्सान इन मामलात के अंदर वो दूसरी मामलात में उल्जगिया है और इन मामलात के अंदर जाना जब वो आपना कोई प्राबलम आती है तो फॉरण ही ब्रेक हो जाता है तो ये इसकी जुमेदारी बांकी मून के ओपर है जो नजाम जो तलाके जो इन्सान सेपरट हो रहा है ये उनकी जिम्मेदारी है कभी कभी हम तारीख के ओपर इस नज़र दुड़ाएं ना तो जब महात्मा बुद्ध घार से निकल गे थे उनकी बीवी थी बच्चे भी थे अली भाई लेकिन वो क्या था वो एक निजाम को चेंज करने के लिए निकले थे कि ये जो निजाम है ये जो इन्सानी जिन्दगी के ओपर मसलत कर दिया गया है इसको जब तक चेंज नहीं करेंगे घर अबाद नहीं हो सकता यही आप नबी पासलालार से ने किया था तलाके होती थी लेकिन बहुत ही कम रेशियो में होती थी लेकिन आप इसकी रेट रेशियो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है तो इसको अली भाई मैं आप तो शेयर करता हूँ मैंने अपने बेटे का नकाह करवाना था तो मैंने नकाह को डूनने की कोशिश की एक मुझसे मांग रहा था 500 पॉंड 500 पॉंड 500 पॉंड निकाह करने के और एक मुझसे मांग रहा था 100 पॉंड यानि के डिफ्रेंट डिफ्रेंट प्राइस थी और क्या था यह कमर्शिलाइज हो चुकी है यह चीजे इसके अंदर चाहे हमारे उलमयदीन है महमद इली भाई हमारे वो यून वाले महम जिन्दागी बर के लिए पढ़ ला था बयू ile था बर यह जो अधा अधर हमारे आखिरा में अबी फाथ से लेकार फैसे लाने के पैसे लिए हूप हुए यह निक अमल ता नेकी का काम था जिसको जारी रखना चाहिए था लेकिन आज मैं जूट नहीं भ TJPासर मुझे पांच सो पॉंट मांगे कि अगर मैं निकाह में ये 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 पढ़ूंगा तो पांच सो पॉंट हूंगा तो मैंने भी खुशी में दे नहीं एक आद बार जाए लेकिन फिर भी मुझे एक सो दस पॉंट देने ही पड़े यह कमर्शियलाइज हो चुका है तो इ लिजाम चेंज करना पड़ेगा आप नभी पास ने लिजाम चेंज किया हर इंसान करता है अधर वाइस ये जो तलाकों का रुजान है ना ये सुबा उटता हो ना यकीन जानी है जिस घर के अधर आज बेटी बेटे की चादी करो उसके डोर जब खुलता है ना उसके नाम क पता नहीं कितने लेटर आजते हैं कि तुमने ये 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 हमको देने हैं तो बचारे उस जंजर में पार जाते हैं तो पता चलता है कि जी बाद में दो हफते लगते हैं कि शादी तूट गई है अभी मैं अपने बेटे और जिसके बेटे की जहां पर शादी किये ना उस कभी भी आपने डैडी के घर पे नहीं गया लेकिन तू वीकेंड पे मेरे आता है तू आपनी वाइट के साथ रहे और तुझे घर मिल गया है वहाँ पे रहे तो लेकिन फिर भी मैं उसको मैं देखता हूँ कहीं प्राबलम ना जैसे ही उसके अंदर प्राबलम आएगी मैं आपसे शेयर करूँगा मैंने उसकी शादी की है मैं देखता हूँ क्योंकि जिस तरह मेरा बेटा बेटी है यही लोगों के घर में बेटी और बेटा है मैं openly कहूंगा कि मेरे बेटे को मैंने क्या किया उसकी क्या problem आई मैं टीवी पर कि दूसरे जो खांदान है वो भी जिल्ज़कते हैं बात करने लेकि मैं जिल्ज़कूंगा नहीं क्यों कि हमने निजाम को निजाम की बात करते हैं तो इंशालला तरह मैं आपसे शेयर शुरू करूंगा, मुझे लगता है कि प्रावलमानी शुरू हो चुकी है, तो इंशालला तरह दौा कीजिए का आप भी, मैं भी दौा करूंगा, और बाकी अल्ला करें कि ये रिजान खतब हो, और ये जो बांकी मून बैठा हुए ना, महाँ आग देद होती है, प्राठा जाल जाता है, वो निजाब को थोड़ा सा हलका कर दे, ये कैपिलिजर खत्म होगे दीन कहला तरह, किसी के घर में तलाक नहीं होगी, ना मौर जेका बिल नहीं होगा, थैकी मरी मैज, मेरी पैयन अरी भाई, मुझे टाइम देने का जिए जाके लाँ, बहुत अच्छी बात हैं की और नक्वी साब नहीं बहुत अच्छी बात है की, और जैसे यासिर साब कह रहा थे ला, कि वो तहरत नहीं आती, इसलिए उतलाग हो गई, तो मेरे भाई, मतलब क्या सारी औरतों के लिए यही है, तो बाद मर्द भी ऐसे होते हैं कि मर्दों में भी वो बुराइया हो सकती है, और क्या यही रीजन है कि उसको पाक करने नहीं आदे तो तो तलाग दे तो, मतलब हमें बालेंस रखना चाहिए, हमारा दीन हमें बालाज़गी क्या हो सकती है कि छोटी छोटी बातों पर जो है वो तलाग नहीं जाए, अगर तो अगर हम पकड़ने लगें तो मेरा खाल है प्रोग्राम कितने सारी प्रोग्राम समय शायद इस पर करना है पर हमें बहुत पॉजिटिव रहना चाहिए और उस हिसाब से एक जहा हम बात करते हैं से खिबला ने कही कि बीवी नहीं शरी के हया ढूने है, जब आप शरी के के घर बेच देंगे, तो क्या दूसरी लेकर आएंगे वो कामिल होगी, जाहिर है ना, तो चीजें जो दीन हमें असास दी है, जो वह है और उसकी तरह अगर हम गोर करें, तो तमाम चीजें हमारी पैदा होती है, रिष्टा ढूने के मरहले से, जब वहां गलती होती है, तो वह गलती आगे जाके बड़ी वज जाती है, एक बड़ा चोटा साब अस्दा बन जाता है, तो वो मामला हो जाता है, वो निगल लेता है चीज़ों को, तो अगर हम उस हिसाब से, इस किबला ने अर्स किया, और हमें सीरत जनाब फात्म जाहरा सलाम अल्यालिया और सीरत अम बात ने की जाए, जितनी मिसाले ने दी जाएं, वो कम है, क्योंके जिन्दगी के हर शुबह के अंदर, कोई शुबह आप उठा के देख लें, आपको एक सीरत से बेतरी इंद फरमूदात आप दे लेंगे, तो चंद दुकात जो खिबला ने हमें बहुत ही कारामत पेश कि इस प्रोग्राम की उसातित से, तो अगर उनको देखा जाए, तो हम देखें कि यह मामला शुरू से है, यानि जैसे उनका कि इमान दो चीजों के उपर है, आदा शुकर पर आदा सबर पर, बहुत हो, यह दोने चीज़ें शामल हो जाएं, जिन्दगी आद समाँ जाएं, यानि सबर जहां करना है, वाँ सबर करें, जहां शुकर करना है, वाँ नाशुकरी ना करें, इन तमाम चीजों को ताके गाड़ी के दो पहिया की हैसिये से, आप उसको बैलन्स करके चलाएं, उसमें यह जिकर आना ही ने चाहिए, जैसे कि हमने यह टॉपिक रखने का इसको खतम किया जाए, यानि कि घरों को आबाद करने की तरफ जाया जाए, जो से, एक लम्हाए फिक्रिया और एक सेकिंग थाट दे सकें, वो लोग जो इस प्रॉसस में से गुजरत रहे हैं, या जो यह कोई आसान काम नहीं, बहुत तकलीफ दे अमल है, इसमें कोई खु जो चोटा सा मसला मैंने पूछना था, जी ये इसलामिक डिवोस के हवाले से, मेरे चोटे भाई के हवाले से, जी वो आप पूछिएगा जो कीजिये सवाल होता है, उसके अंदर, चुछिए आज के वो टॉपिक में जो वो नहीं है, नहीं है, क्योंकि हमारे पैनल में या तो आले में मारे साथ होते तो तो हम आपके सवाल आकुमेडियर कर लेते हैं, या पिर आले में खुद बैठे हो, तो पिर आपकी ये सवाल में कीजिएगा, जहां पर भी आप उलमा को बैठा देखें तो आप शरय हवाले से, मुझे जिजिए सवाल में मॉतलिफ और जैसम साथ से असल में हुआ क्या है हम नाम तो ले रहे हैं दीन का हमारे किया प्रॉब्लम कल्चर की वजह से चीज़ें शामिल हो गई हैं अगर हम अपनी वेडिंग्स को देखें कैसे लिए इंफलेंस बहुत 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 जादा तो अगर हिंदोसान की तरफ जाएं इंडिया प अठीन का स्ट्राट करें हम हृ은 तो अब उस हिसाब से फिर देखा जाता है जहाई लाएं क्यों यह नहींip यह नहीं दिया वो नहीं दिया हृएं यह क्या है यह तो कुछ और चीज़ों से आरास्ठा करके दुल्हन को भेजाएं दिन दो उसके हाद में कुछ और दिया है अब ना यहाँ पर वो डूढ़ा जा रहा है ना उसको तलब किया जा रहा है हुआ यहाँ पर तलब किया जा रहा है कुछ और जो आपका माशरह दी औwww सखाफ़ी कल्चर आपने कि बनाए हुआ है वो चीज़ पूरे नहीं होती तो मामला क्या होता है معاملات خراب ہونے شروع जाते हैं अब फिर उस पर का जाता है कि जी ऐसा क्यों हो रहा है यह है वो है हमने तो इस्तखारा किया था और यह किया था और वो किया था मामला वहीं जाके ठहरता है कि जब कुफ तलाश करें हम पल्ला तलाश करें तो दोनों खानदानों के हिसाब से नजरियाती मेल भी हो और जो है वो तमाम चीज़ें मिलती भी हो इसलिए दीन ने इजाज़त भी दी कि तुम आप जो है वो तमाम चीज़ों का देख भाल के करें कि इसमें कोई वो नहीं है इसमें जल्दी भी नहीं करनी चाहिए और इसके अंदर इन अबादी चीजों का असर है जारी बात पर चीज़ें यह संदगी गुजारनी है यह चीज़ें भी देखनी है एजुकेशन भी देखनी है पैसा भी देखना है सब जीजे इनसान अच्छे सच्छे अपने ली डूंटा है मगर जो दीन कह रहा है कि जहाँ पर रूट कौजस पर वो हाथ रख रहा है वो हमला कर रहा है ताकि यह घर आबाद होने की तरफ जाए तबाह ना हो क्योंकि जैसे किबला ने अर्स की कि उसमें जो मावलाद बच्चों के तबा होते हैं वो बड़े खतनाक है सबस्यादा सफ़र जो करते हैं इस लिए में वो बच्चे ही होते हैं यतीमों के उपर दस्ते शफ़कत रख देते हैं रिशदार भी मगर यहाँ पर मावाब की खेचा थानी में जो बच्चे रुलते हैं वो बागी जहन के साथ बड़े होते हैं तो फिर वो आगए जाके कैसे एक फामिली लाइफ स्टार्ट कर सकेंगे जिनकी तरवियत ही ऐसी होगी तो वो जाहर है कि यह चीज़ें जो हैं खतना को जाता है अब बीस साल की उमर में इनसान शादी कर रहा है क्या सोचे का वो इतना मिश्योरी नहीं है इसी लिए कहा गया कि वालदें की तरफ रुजू करो उन्होंने तुमें उंगली पकल के चलना सिखाया है वो जानते हैं बच्चा बड़ा होते ही कहता है बाबा आपको तो पता ही नहीं आपको को क्या पता तुम उस वक्त को याद करो जब तुमें उंगली पकल के चला रहा था तुम उस वक्त को याद करो जब तुमें बोलना सिखाया था जब तुमने पहली मरतबा बाबा कहा था या ममा कहा था तो तुम उस वक्त को याद करो कि अब बोला कहते हैं ना बोला बोला आज बोला ये उस वक्त को याद करो ठीक है तुम नए जमाने के जदीद हिसाब से चीज़ें जानते हो मगर उन तजरबात के हामिल नहीं हो बेशक उन तजरबात को अपने माबाब की तरफ रुजू करो उनसे की वज़ा से जिन्दगी में ठोकर खाने से वो तुम्हारे लिए दुरुस्त फैसला करेंगे बेशक्त किसी के भी माबाब मैं नहीं समझता जो अलाद के लिए गड़ाख होते हूं मुम्किन नहीं है मुम्किन नहीं है मैजारोटी में तो नहीं है कोई एहमाख हो कहीं पर और ऐसी हरकतें कर रहा हूं तो वो गिना नहीं जाएगा वो शख्स गिना नहीं जाएगा मैजारोटी के अंदर माबाब अपनी उलाद के लिए बेदरी फैसले करते हैं माँबाप के फैसले भी करी दफा जो है वो गला थाबत हो जाते हैं लेकि जाहरे वो दानिस्ता ऐसा नहीं करते हैं क्योंकि लोगों ने अपने चेहरों पर जो है वो मास्क तढ़ा रखे हैं मिलने में देखने में कुछ और नदर आते हैं लेकि जब बरतने का टाइम आता है तो पता चलता है कि वो यह ऐसे नहीं देखाए यह तो लात अला का नजाम है एक हम इसमें अकल नहीं दे सकते हैं लेकिन फिर भी जितने पॉसिबिलिटी जितने रास्ते निकल सकते हो भलाई की तरफ खैर की तरफ और मसाहलियत की तरफ जितने खुदा ने आपको अकल दी है जितने तो पूरे तरीके से इस्तिमाल करते हुए अपनी तरफ से बहुतर कदम उठाए है या अगजीज हो जाए वहां पिर जाहर है थो पसूरा है यह आपशन रखा है वनना शायद यह आपशन होता ही ना वहां पर यह कहा ही ना जाता कि तलाक दी जाए लेकिन चुक्छे लगा पने बंदों को उसने जिस खमीर से बनाया है उस से बेतर हमें कोई नहीं जानता तिम्हें देखते हैं बास लोग सीधा होने में नहीं आते हैं बिल्कुल गुस्तों को पैसर नहीं होता उनका जो है एक मनतकी अंजाम से फिर गुजारा जाता है लिक्र आला बिल्कुल भी जिसे कहते हैं कि जर्रा भराबर भी नाइसाफी नहीं करता तो आला बर्दा पसंद नहीं करता कि वो कोई जो ऐसा शक्स ऐसी औरत यासा मर्द जो कि मुकमल है लेकिन एक ऐसा मर्द औरत जो कि ना मुकमल है और आपने आपको ठीक करने की तरफ भी माइल नहीं हो रहे तो पर जाहर है कि इस ऐसी सुरत में यही एक पॉसिबिलिटी रह जाती है लेकिन आला ताला हम सब की बेटियों को बेहनों को और बेटों को भाईयों को इस तकलीव से दूर रखे टाइम हमारे खुत हो गी हम कॉल भी शामिल नहीं में खाल में कॉल एक कुछ खम लेते हैं एक मिनट है भी हमारे पास एक मिनट है चीक है सलाम अलेकुम रहमत ल्लाएब बरकादा कौन भाई कहां से जी मैं पकिस्तान से बात कर रहा हूं श्कील नामे बेरा जी शकील साथ बिलकुल लास्ट मिनट है फरमाईए जी आप खरिये से ठीक हैंगी जी जी अलहमदोल्ला अलहमदोल्ला फरमाईए तो बात सुना ये टीवी में परग्राम लगाए तो नहीं जी आप टेलिविजन स से मत सुनें बिलकुल हमारा टाइम खत्म हो रहा है फरमाईए जी तो बात सुनो जी एलो जी मेरे खेल में जो है वो लॉंग डिस्टेंस कॉल की हो जासे और आप टेलिवीजन सेट से सुन रहे हैं जब भी आप प्रोग्राम में शामिल हों किसी भी लाइफ प्रोग्राम मे कर पाएंगे हम माजलत चाहते हैं कल इंशालला जिंदगी रही तो दोबारा एक नए टॉपिक के साथ आपके खिद्मत में हादिर होंगे आप फिर जो है उसके अंदर शिर्कत कर सकेंगे और इसी के साथ हमारा टाइम जो है वो आज का जो है वो बिलकुल अपने इक्ताम क तरफ पहुंच रहे हैं इस दौा के साथ प्रोग्राम के खिदाम करेंगे कि परवर्दिगार जो भी जो लोग नए रिष्टे एजवाज में मुनसलिक होने जा रहे हैं कि घरों को शादो आबाद रखे और इन गुनियादी नुकात की तरफ जो कि हमें सीरत जनाब जहरा स सीरत अमीर अलमीन अलेहमसलाम से हमें तालीमात मिलती हैं उनको हम खुद पढ़ें और अपने बच्चों को उनको तालीम दे उनको इतना शओर दिलाएं कि उन पनी प्रैक्टिकल जिन्दगी हैं इन तालीमात के जिर साया जो हो गजार सके ताकि इन तल्क लमात की तरफ व घए जाँ चले सकता हैं याँ आमीर ठालीमा Phillips डिला तान